Welcome back to my channel viewers. आज की इस वीडियो में हम लोग 2013 जुलाई का पेपर सॉल्व करेंगे, मैथ का पूरा पेपर सॉल्व करने वाले हैं। सबसे पहले पेडागॉजी के 15 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, then बाद में सॉल्यूशन करेंगे क्वेश्चंस के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित में से कौन सा मुक्त अंत वाला प्रश्न है, यानी कि कह रहे हैं कौन सा ओपन एंडेड क्वेश्चन है। ओपन एंडेड और क्लोज एंडेड में फर्क क्या होता है? ओपन एंडेड वाले क्वेश्चंस में कई आंसर हो सकते हैं, लेकिन जो क्लोज एंडेड होता है उसमें केवल एक ही आंसर होता है। यहाँ पे देखिए पहला ऑप्शन क्या दिया है, पच्चीस, twenty five, seventy one, nineteen, nine, eight, seventeen, eighty five संख्याएं आरोही क्रम में लिखिए। दूसरा क्या है, कौन सा बड़ा है, वन बाई थ्री या सेवन बाई फाइव। तीसरा क्या है, टू पॉइंट सेवन से बड़ी कोई चार संख्याएं लिखो। चौथा क्या ऑप्शन दिया है, टू बाई सेवन से सेवन ज्यादा क्या है। देखिए यहाँ पे कौन सा हो जाएगा आंसर, यहाँ पे ऑप्शन तीसरा हो जाएगा। जब आप बच्चे से कहेंगे कि 2.7 से बड़ी कोई चार संख्याएं लिखो, तो बच्चा जरूरी नहीं है कि 2.8, 2.9, 2 पॉइंट इस तरह ही आंसर दे, बल्कि वो 50 भी कह सकता है, 100 भी कह सकता है, 200 भी कह सकता है, इसके कई आंसर हो सकते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन तीसरा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू है, कक्षा दो के शिक्षार्थियों का सरल आकृतियों, उसके लंबों और किनारों से परिचय कराने का सबसे उत्तम उपकरण है। यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि क्लास टू में आपको क्या पढ़ाना है, आकृतियों पढ़ाना है, यानी कि ज्योमेट्री पढ़ाना है, बेसिक ज्योमेट्री। तो इसके लिए कौन सा उपकरण यहाँ पे सबसे उत्तम रहेगा? पहला क्या है, जियो बोर्ड। दूसरा क्या है, nets of three D solids. तीसरा क्या है, क्यूब्स। और चौथा क्या है, ब्लैक बोर्ड सरफेस, यानी कि श्याम पट का तल। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा जियो बोर्ड। ध्यान रखिएगा जियो बोर्ड का इस्तेमाल बच्चों को बेसिक ज्योमेट्री सिखाने के लिए किया जाता है, टू डी शेप्स। ठीक है, टू डी शेप्स जैसे कि किस तरह होता है देख लीजिए। देखिए इस तरह का कुछ जियो बोर्ड होता है जिसको आप भी बना सकते हैं। ठीक है, इस तरह होता है कुछ, जिसमें बच्चों को रेक्टेंगल है, ट्रायंगल है, स्क्वायर से इस तरह के शेप्स सिखाए जाते हैं। जैसे ये बन गया स्क्वायर, ठीक है, ये बन गया रेक्टेंगल, ये बन गया ट्रायंगल। इस तरह से शेप्स उनको समझाए जाते हैं जियो बोर्ड की हेल्प से। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन वन। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, निम्नलिखित कक्षा फिफ्थ की पाठ्य पुस्तक में से एक सवाल है। यहाँ चार खंभे हैं जिनका माप क्रमशः 105 सेंटीमीटर, 215 सेंटीमीटर, 150 सेंटीमीटर तथा 235 सेंटीमीटर है। यदि उन्हें समान लंबाई के टुकड़ों में काटना है तो प्रत्येक टुकड़े की अधिकतम लंबाई क्या होगी।
ये सवाल डैश के लिए पूछा गया है। पहला देखिए क्या है, गुणक और गुणज के ज्ञान की परीक्षा। क्या यहाँ पे नॉलेज का टेस्ट लिया जा रहा है फैक्टर्स और मल्टी मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई का, या फिर सेकंड क्या है एच सी एफ ज्ञात करने के कौशल की जांच हो रही है, या फिर तीसरा क्या है, सीखी गई संकल्पनाओं का प्रयोग करते हुए समस्या समाधान कौशल को बढ़ाने, या फिर चौथा क्या है, एच सी एफ तथा एल सी एम पर आधारित शब्द समस्या का अभ्यास देने। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीसरा। यहाँ पे पहले क्या होगा, इसके लिए क्या जरूरत पड़ेगी, एच सी एफ पड़ेगी जरूरत, यानी कि बच्चे को एच सी एफ पहले सिखाया गया होगा। तो सीखी गई संकल्पनाओं यानी कि एच सी एफ का प्रयोग करते हुए समस्या समाधान कौशल को बढ़ाना, यही क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीसरा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित बिंदुओं का प्रयोग करते हुए पंद्रह को प्रदर्शित करने वाले संयोजित आरेख हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए क्या है, one two three four five, five है यानी कि फाइव लिखा और रो एक दो तीन है, तो फाइव इंटू थ्री करेंगे तो कितना आ जाएगा, फिफ्टीन आ जाएगा। उसी तरह से वन टू थ्री इधर है और यहाँ पे कितना है, one two three four five है, तो इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो पंद्रह आ जाएगा। और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे पंद्रह है इंटू वन, एक भी नहीं है तो वन, ये भी क्या हो गया, पंद्रह हो गया। ये क्या है, ये पंद्रह है और एक भी नहीं है, ठीक है, एक रो है और पंद्रह है, ठीक है, तो ये इस तरह लिख सकते हैं, पंद्रह हो गया, यानी कि पंद्रह किस तरह से आया, अलग अलग तरीकों से। तो यहाँ पे देखिए पूछ क्या रहे हैं कि पंद्रह अथवा अन्य किसी संख्या को प्रदर्शित करने के उपयुक्त तरीके को डैश की संकल्पना पढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। अब देखिए ऑप्शन क्या दिए हैं। ऑप्शन पहला यहाँ पे दिया है एरिया, पहला ऑप्शन देखिए क्या दिया है, एरिया, यहाँ पे क्षेत्रफल की बात नहीं हो रही है, ठीक है, तो ये ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो जाएगा। ऑप्शन टू देखिए क्या है, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, जिसे क्या कहते हैं हिंदी में संचय प्रकृति कहते हैं। तो यहाँ पे कह रहे हैं कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लिकेशन क्या होती है ये कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, यानी कि जब आप a into B करेंगे तो ये बराबर हो जाएगा b into ए के, ठीक है, ये क्या होता है, ये आपका होता है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लिकेशन, तो ये तो बिल्कुल सही दिया है। दूसरा क्या दिया है, identification of prime and composite numbers, यहाँ पे प्राइम नंबर्स भी थे, थ्री प्राइम नंबर है और पांच भी आपका क्या है, प्राइम नंबर है, लेकिन पंद्रह क्या था, पंद्रह आपका कंपोजिट नंबर है, यानी कि ये भी बिल्कुल सही दिया है। और यहाँ पे क्या क्या दे दिया, एरिया ऑफ रेक्टेंगल, तो ये नहीं है, यहाँ पे एरिया रेक्टेंगल की कोई बात नहीं हो रही है, यानी कि ये ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा केवल इस ऑप्शन की वजह से। ऑप्शन तीसरा देखिए क्या है, representation of a number as product of two numbers, यानी कि पंद्रह देखिए आ रहा था, थ्री इंटू फाइव को जब आप मल्टीप्लाई कर रहे थे तब पंद्रह आ रहा था, तो यहाँ पे ये बिल्कुल सही लिखा हुआ है कि प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स। दूसरा देखिए क्या दिया है, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी दिया है ऑफ मल्टीप्लिकेशन, यानी कि ये भी बिल्कुल सही दिया है। और क्या दिया है यहाँ पे, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, ये क्या होता है, इसका क्या मतलब होता है? मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी मतलब होता है जब आप किसी भी संख्या को एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो वो ही रहेगी, ठीक है, यानी कि वन इंटू थ्री करेंगे तो थ्री ही रहेगा। तो ये क्या होता है, ये होता है आपका मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। उसके आगे क्या लिखा है, identification of prime and composite numbers. तो ये भी बिल्कुल सही है, यहाँ पे प्राइम नंबर भी थे और कंपोजिट नंबर्स भी थे, लेकिन फिर देखिए यहाँ पे क्या दे दिया, area of rectangle using units quantity. इससे क्या हो जाएगा, ये ऑप्शन नहीं होगा इस, इसकी वजह से, ठीक है। ऑप्शन फोर देखिए क्या दिया है, ऑप्शन फोर दिया है representation of a numbers number as product of two numbers, बिल्कुल सही, थ्री इंटू फाइव कर रहे थे, फाइव इंटू थ्री कर रहे थे, ठीक है, तो यहाँ तो ये बिल्कुल सही दिया है। उसके आगे कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, ये भी बिल्कुल सही है, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लिकेशन भी है। आगे देखिए क्या है, मल्टीप्लिकेशन आइडेंटिटी, ये भी बिल्कुल सही दिया है। Identification of prime and composite numbers, यानी कि ये बिल्कुल सही ऑप्शन है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन फोर हो जाएगा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, राशिद कक्षा फिफ्थ में पढ़ता है, वह विभिन्न प्रकार के त्रिभुजों को भिन्न श्रेणी में वर्गीकृत कर सकता है, लेकिन त्रिभुज में तीन कोणों का योग 180 होता है कि अमूर्त, ठीक है, मूर्त नहीं, अमूर्त परिमाण को समझने में उसे कठिनाई होती है। तो प्याजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार राशिद किस चरण पर है? पहला क्या है, मूर्त संज्ञानात्मक अवस्था पर है, या फिर दूसरा क्या है, औपचारिक संज्ञानात्मक अवस्था पे है, या फिर तीसरा क्या है, संवेदी गतिक अवस्था पर है, या फिर चौथा क्या है, पूर्व संज्ञानात्मक अवस्था पर है। तो यहाँ पे किस अवस्था में है वो? यहाँ पे वो क्या कर रहा है, त्रिभुज को विभिन्न श्रेणी में वो बांट दे रहा है, यानी कि क्लासिफाई कर पा रहा है, वर्गीकृत कर पा रहा है, लेकिन उसे अमूर्त में प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पे देखिए मूर्त हो जाएगा, ठीक है, कौन से स्टेज में होगा ये, मूर्त संज्ञानात्मक अवस्था, कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज पे होगा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन वन हो जाएगा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, एक अच्छी पाठ्य पुस्तक की विशेषताएं हैं। पहला देखिए क्या है, उनमें कठोर अभ्यास देने के लिए बहुत सारे अभ्यास हैं, या फिर दूसरा क्या है, स्थितियों के माध्यम से सभी संकल्पनाओं का परिचय दिया जा सकता है। तीसरा क्या है, केवल हल किया गया अभ्यास ही शामिल हो, किया गया हो, या फिर चौथा क्या है कि उन्हें मोटी व भारी होना आवश्यक है। देखिए यहाँ पे ऑप्शन फोर नहीं हो सकता है और यहाँ पे ऑप्शन तीसरा भी नहीं हो सकता है। यहाँ पे क्या दिया है ऑप्शन, देखिए अब क्या दिया है ऑप्शन, पहला दिया है ए और बी, ठीक है, ए और बी कह रहे हैं। दूसरा क्या दिया है सी डी, तो सी डी नहीं हो सकता है। तीसरा क्या दिया है ए सी, सी नहीं हो सकता है, ठीक है, तो यहाँ पे ये भी एलिमिनेट हो गया, ये भी एलिमिनेट हो गया, और फोर्थ क्या दिया है बी डी, बी डी भी नहीं है। यहाँ पे करेक्ट क्या हो जाएगा, option one A B. Move करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 डैश पर बल देती है। पहला देखिए क्या है, गणित में सफलता प्रत्येक बच्चे के लिए आवश्यक है। दूसरा क्या है, शिक्षार्थियों की तार्किक गणितीय योग्यता के लिए पहले उनकी परीक्षा होनी चाहिए, तो ये कभी एनसीएफ नहीं कहता है। तीसरा देखिए क्या है, निम्न उपलब्धिकर्ताओं यानी कि जो लो अचीवर्स होते हैं उनके लिए गणित पाठ्यचर्या अलग होगी, ऐसा भी नहीं कहता है एनसीएफ। चौथा क्या है, गणित चयनित शिक्षार्थियों को पढ़ाया जाएगा। तो देखिए यहाँ पे करेक्ट क्या हो जाएगा, यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन वन कि गणित में सफलता प्रत्येक बच्चे के लिए आवश्यक है, यानी कि दैनिक जीवन में मैथ की जरूरत पड़ती है। जब आप सामान लेने जाते हैं तो कुछ खरीदेंगे तो कुछ आपको मिलेंगे, यानी कि मैथ वहाँ पे जरूरत पड़ेगी आपको दैनिक जीवन में। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर ऑप्शन वन हो जाएगा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। क्वेश्चन नंबर एट है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार गणित की शिक्षा का मुख्य उद्देश्य बच्चे की गणितीकरण, गणितीकरण यानी कि मैथमेटाइजेशन की क्षमता का विकास करना है। क्या होता है गणितीकरण? जो बच्चा इतना डरता है मैथ से वो डरे नहीं, ठीक है। तो गणितीयकरण की क्षमताओं का विकास करना स्कूली गणित का सीमित लक्ष्य है। लाभप्रद क्षमताओं का विकास, यहाँ गणितीकरण बच्चे की डैश क्षमताओं का विकास करने की ओर संकेत करता है। पहला देखिए क्या है, वर्गमूल यानी कि स्क्वायर रूट और घनमूल यानी कि क्यूब रूट निकालने सहित सभी संख्या संक्रियाओं यानी कि संक्रियाओं क्या होता है, ऑपरेशंस क्या होते हैं, ऑपरेशन जैसे कि जोड़ है, घटाना है, डिवाइड है, मल्टीप्लिकेशन है, उसके प्रभावी निष्पादन की। दूसरा क्या है, स्वतंत्र रूप से ज्यामितीय प्रमेय का निरूपण और उनका सत्यापन करने की, या फिर तीसरा क्या है, शब्द समस्या को रेखीय समीकरण में अनुदित करने की, या फिर चौथा क्या है, पूर्व धारणाओं को उनके तार्किक निष्कर्ष का अनुशीलन करने और अमूर्तन का संचलन करने के लिए गणित रूप से चिंतन और तर्क के बच्चे के संसाधनों का विकास करने के लिए। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर ऑप्शन तीसरा हो जाएगा कि बच्चा लॉजिकली उसे समझे, ठीक है, रीजन दे सके, लॉजिकली कंक्लूजन निकाल सके। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, उसकी तार्किक क्षमता का भी विकास हो। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्नलिखित कक्षा तीन की पाठ्य पुस्तक में से एक समस्या है। निम्नलिखित समस्या को हल करने के लिए कौन सी गणितीय संक्रिया का प्रयोग किया जाएगा? यहाँ पे किस तरह की समस्या है कि एक दूध वाला दस दिन में इतने लीटर दूध बेचता है, वह एक दिन में कितने लीटर दूध बेचता है। तो ये क्वेश्चन पूछा गया। तो यहाँ पे पूछ रहे हैं कि उपयुक्त सवाल में ब्लूम के संज्ञानात्मक क्षेत्र की किस दक्षता की ओर ये संकेत कर रहा है। अगर आप नहीं जानते हैं तो ब्लूम टेक्सोनॉमी अगर आपने पढ़ी है तो आपने देखा होगा कुछ इस तरह का आपको ट्रायंगल दिखता है, ठीक है, जिसमें जो सबसे नीचे वाला स्टेज होता है वो कौन सा होता है, यानी कि सबसे लीस्ट कौन सा होता है, सबसे लीस्ट होता है ज्ञान, ठीक है। उसके बाद क्या आता है, उसके बाद आता है बोध, जिसे समझ भी कहते हैं, ठीक है।
उसके बाद क्या आता है? उसके बाद आता है आपका अनुक्रिया, उसके बाद आता है विश्लेषण, उसके बाद आता है संश्लेषण, उसके बाद आता है मूल्यांकन। तो इस तरह से आपने देखा होगा। तो यहाँ पे कह रहे हैं किसकी ओर संकेत करता है, किस दक्षता की ओर। पहला क्या है? ज्ञान, ज्ञान नहीं होगा यहाँ पे। दूसरा क्या है? बोध, बोध यानी कि समझ भी नहीं है। यहाँ पे क्या होगा? तीसरा हो जाएगा विश्लेषण, क्योंकि यहाँ पे इस तरह की समस्या दी है कि एक दूध वाला दस दिन में इतने लीटर दूध बेचता है और फिर वो कितने लीटर दूध बेचता होगा एक दिन में। तो यहाँ पे बच्चा क्या करे, करेगा? विश्लेषण करेगा। विश्लेषण क्या होता है? जब भी कोई समस्या होती है तो उसको टुकड़ों में तोड़ना फिर उसे सॉल्व करना, तो वही क्या होता है? विश्लेषण होता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? एनालिसिस यानी कि विश्लेषण। संश्लेषण क्या होता है? संश्लेषण होता है जब उसके सामने कोई नई समस्या उभर के आए। यहाँ पे क्या हो रहा है? एक समस्या दी गई है, उसको वो सॉल्व कर रहा है, उसके यानी कि छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़कर उसे सॉल्व करेगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन तीसरा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। क्वेश्चन नंबर टेन है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 अधिगम के रचनावादी यानी कि कंस्ट्रक्टिविस्ट उपागम पर बल देता है। रचनावादी किस पर बल देते हैं कि बच्चा एक्टिवली पार्टिसिपेट करे, अपने ज्ञान का निर्माण खुद करे, क्योंकि वो डैश पर केंद्रित है। पहला देखिए क्या है, भाषाओं और सूत्रों को याद करना, जबकि एनसीएफ क्या कहता है, रोड लर्निंग को प्रमोट बिल्कुल ना करें। यहाँ पे ऑप्शन वन नहीं होगा। ऑप्शन टू क्या है, नियमित गृह कार्य जमा करना, यानी कि रेगुलरली जो बच्चा होमवर्क करके ला रहा है उसको सबमिट करना। या फिर तीसरा क्या है, गतिविधियों में शामिल करते हुए शिक्षार्थियों की सक्रिय भागीदारी। ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसमें बच्चा एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहा है, सक्रिय भागीदारी है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन तीसरा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पे। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, एक बच्चा संख्याओं, संक्रियाओं, संक्रियाएं यानी कि माइनस प्लस मल्टीप्लाई डिवाइड और संकेतों, घड़ी के दो कांटों, घड़ी में दो कांटे होते हैं, एक छोटा और एक बड़ा, तो दो कांटों, विभिन्न सिक्कों आदि में अंतर करने में उसे कठिनाई हो रही है, ठीक है। इसका निहितार्थ की जो विशिष्ट बाधाएं उसके सीखने को प्रभावित कर रही हैं वह है, पहला क्या है, कमजोर शाब्दिक, यहाँ शाब्दिक से कोई भी लेना देना नहीं है तो ऑप्शन वन नहीं होगा। ऑप्शन टू क्या है, कमजोर चाक्षुष, चाक्षुष क्या होता है, विजुअल, ठीक है, यानी कि पुअर विजुअल प्रोसेसिंग एबिलिटी, बिल्कुल सही। और क्या लिखा है, जैसे कि यहाँ पे लिखा है चाक्षुष विभेदीकरण, यानी कि बच्चा डिस्क्रिमिनेट नहीं कर पा रहा है, विभेदीकरण नहीं कर पा रहा है। स्थानिक संगठन और क्या कह रहे हैं, समन्वय, यानी कि कोऑर्डिनेशन नहीं बैठा पा रहा है दोनों में, ठीक है, यानी कि सब चीजों में वो कोऑर्डिनेशन नहीं समझ पा रहा है, विजुअल कोऑर्डिनेशन नहीं जान पा रहा है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन दूसरा हो जाएगा। ऑप्शन तीसरा देखिए क्या दिया था कि कमजोर भाषा प्रक्रमण योग्यता, यानी कि पुअर लैंग्वेज प्रोसेसिंग एबिलिटी, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि यहाँ पे कुछ लैंग्वेज की प्रॉब्लम हो रही हो, ठीक है, एक्सप्रेशन की कोई प्रॉब्लम हो रही है, वोकेबलरी कह रहे हैं, यहाँ पे शब्द भंडार से भी कोई भी ताल्लुक नहीं है, यहाँ पे ऑप्शन तीसरा नहीं होगा। ऑप्शन चौथा देखिए क्या है, पुअर मोटर स्किल्स रीडिंग, यहाँ पे रीडिंग राइटिंग स्किल्स की बात भी नहीं हो रही है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन फोर भी नहीं है। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन दूसरा हो जाएगा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए क्या है, वेन हीले के ज्यामिति विचार के स्तर के अनुसार पाँच स्तर हैं। पहला क्या है, विजुअलाइजेशन, ठीक है। दूसरा क्या है, विश्लेषण यानी कि एनालिसिस। तीसरा क्या है, अनौपचारिक निगमन यानी कि इनफॉर्मल डिडक्शन। और फिर कौन सा आएगा, औपचारिक निगमन यानी कि फॉर्मल डिडक्शन। और उसके बाद क्या आता है, रिगर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि कक्षा तीन के एक बच्चे को छांटने के लिए कुछ बहुभुज दिए गए, ठीक है, इस तरह के उसे दिए गए स्ट्रक्चर। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि वो भुजाओं की संख्याओं के आधार पर बहुभुजों को वर्गित करता है। ये बच्चा वैन हीले के ज्यामिति विचार के डैश स्तर पर है। किस स्तर पर है? पहला क्या है, विजुअलाइजेशन, दूसरा क्या है, एनालिसिस जिसे विश्लेषण कहते हैं, तीसरा क्या है, इनफॉर्मल, और चौथा क्या है, फॉर्मल डिडक्शन। तो वो किस स्टेज पर है? वो अभी विजुअलाइजेशन पे है। ये कौन सा लेवल था? ये जीरो लेवल था। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन वन हो जाएगा, विजुअलाइजेशन। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, वन अपॉन थ्री के समतुल्य भिन्न लिखिए, यानी कि कह रहे हैं वन अपॉन थ्री के वन अपॉन थ्री के इक्विवेलेंट फ्रैक्शन लिखने के लिए कहा गया। कक्षा फोर्थ के शिक्षार्थियों से पूछा गया ये सवाल डैश की ओर संकेत करता है। पहला देखिए क्या है, निम्न स्तरीय मार्गकार क्योंकि इसमें केवल परिक्रमणकारी कौशलों की आवश्यकता होती है। दूसरा क्या है, निम्न स्तरीय मार्गकार क्योंकि ये केवल रटने पर आधारित है, तो यहाँ पे ऑप्शन टू नहीं होगा। ऑप्शन थ्री क्या है, उच्च स्तरीय मार्गकार, ये उच्च स्तरीय नहीं है और दोनों ही ऑप्शन में उच्च स्तरीय दिया है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। क्यों हो जाएगा इसको समझिए। यहाँ पे कह रहे हैं कि निम्न स्तरीय मार्गकार क्योंकि इसमें केवल परिक्रमणकारी मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है अगर आप वन अपॉन थ्री को सेम डिजिट से यानी कि अंश और हर के समान रूप से भिन्न भिन्न संख्याओं से अगर गुणा करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये इक्विवेलेंट फ्रैक्शन हो जाएगा वन अपॉन थ्री का, ठीक है। यानी कि इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है परिक्रमणकारी कौशल का मतलब होता है अंश और हर के समान रूप से भिन्न भिन्न संख्याओं की गुणा की आवश्यकता है केवल, ठीक है। यानी कि अगर यहाँ पे थ्री से करें और नीचे भी थ्री से करें, ठीक है, अंश और हर, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री अपॉन थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो ये वन अपॉन थ्री का क्या हो जाएगा, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बन जाएगा थ्री अपॉन नाइन। उसी तरह से अगर आप इसे करेंगे, सेम करेंगे टू अपॉन टू, तो ये क्या हो जाएगा, टू अपॉन सिक्स, ये भी क्या हो जाएगा, ये भी वन अपॉन थ्री का इक्विवेलेंट फ्रैक्शन हो जाएगा। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन वन हो जाएगा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, एक शिक्षक शिक्षार्थियों को दैनिक जीवन में गणित का अनुप्रयोग विषय के साथ गणितीय जनरल तैयार करने के लिए बढ़ावा देती है। ये गतिविधि है, पहला क्या है, शिक्षार्थियों की गणितीय संकल्पनाओं की परीक्षा करना, तो यहाँ पे परीक्षा करना नहीं होगा। ऑप्शन टू क्या है, अपने ज्ञान और समझ को साझा करने के लिए शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराना। तीसरा क्या है, गणित की समझ में शिक्षार्थियों की सहायता करना। और चौथा क्या है, गणितीय संकल्पनाओं और उनके अनुप्रयोगों में संबंध बैठाने और अपने ज्ञान तथा विचारों को साझा करने में शिक्षार्थियों की सहायता करना। तो यहाँ पे बेस्ट ऑप्शन क्या है, ऑप्शन फोर है, यही इसका आंसर हो जाएगा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए क्या है, प्राय शिक्षार्थी दशमलव संख्याओं की तुलना में त्रुटि करते हैं। उदाहरण के लिए 0.50 0.5 से बड़ा है, यानी कि बच्चा क्या कह रहा है कि 0.50 है वो 0.5 से बड़ा है। वो यहाँ पे किसमें को कंपेयर कर रहा है, पाँच और यहाँ पे 50, यानी कि वो समझ रहा है ये पाँच है और ये पचास है, ठीक है। इस गलती यानी कि इस त्रुटि का सर्वाधिक संभावित कारण हो सकता है। पहला क्या है, कक्षा में इस प्रकार के सवालों के अभ्यास का अभाव, यानी कि प्रैक्टिस नहीं हुई इसका, या फिर दूसरा क्या है, संख्या रेखा पर दशमलव संख्या के निरूपण के मूर्त अनुभवों का अभाव, या फिर तीसरा क्या है, शिक्षार्थियों द्वारा लापरवाही बरतना, या फिर चौथा क्या है, क्रमिक दशमलव में शून्य की सार्थकता से संबंधित भ्रांतिपूर्ण संकल्पना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे इसका ऑप्शन फोर इसका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, 509 और 3028 का योग है। तो यहाँ पे सिंपल इसको जोड़ना है, तो जोड़िए क्या आ जाएगा, आठ और नौ क्या हो जाएगा, आठ नौ सत्रह का सात, वन कैरी थ्री आ जाएगा, फाइव थ्री। तो यहाँ पे आंसर क्या आ गया, आंसर आ गया ऑप्शन टू। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए क्या है, ग्यारह इकाइयां प्लस ग्यारह दहाइयां प्लस ग्यारह सैकड़े बराबर हैं, यानी कि ग्यारह सैकड़े। इलेवन को मल्टीप्लाई कर दीजिए हंड्रेड से, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, वन वन जीरो जीरो आ जाएगा। फिर क्या कह रहे हैं, ग्यारह दहाइयां, यानी कि इलेवन को मल्टीप्लाई कर दीजिए टेन से, तो आ जाएगा वन वन जीरो। उसके बाद क्या कह रहे हैं, ग्यारह इकाई, यानी कि इलेवन को वन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, इलेवन आ जाएगा। इसको जोड़ लीजिए वन टू टू वन, यानी कि इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन तीसरा हो जाएगा करेक्ट आंसर। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन पे। क्वेश्चन नंबर एटीन देखिए क्या है, साढ़े तीन समकोणों में डिग्रियों की संख्या, समकोणों यानी कि नाइन्टी, ठीक है, समकोणों यानी कि नाइन्टी, साढ़े तीन कह रहे हैं यानी कि three one by two into ninety. Three one by two को क्या लिख सकते हैं, थ्री टू ज़ा six plus one seven, seven upon two लिखिए इंटू नाइन्टी करिए, फिर यहाँ पे टू से नाइन्टी को मतलब कि काट दीजिए, टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन, यानी कि सेवन इंटू फोर्टी फाइव करेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। आंसर क्या आ जाएगा, तीन सौ पंद्रह, जो कि यहाँ पे ऑप्शन वन है। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे।
क्वेश्चन नंबर 19 देखिए क्या है, यदि समय अब दो बजकर सत्रह मिनट है, ठीक है, पीएम लिखा है, ध्यान रखिएगा पीएम और एएम को जरूर देखिएगा। यहाँ पे लिख रहे हैं यदि समय अब दो बज के सत्रह मिनट पीएम है तो अब से ठीक ग्यारह घंटे फिफ्टी नाइन मिनट के पश्चात क्या समय होगा, यानी कि देखिए बारह घंटे के बाद कितना हो जाएगा, बारह घंटे के बाद ये एएम हो जाएगा, दो बज के सत्रह मिनट एएम हो जाएगा बारह घंटे के बाद। यहाँ पे कह रहे हैं ग्यारह घंटे फिफ्टी नाइन मिनट, यानी कि एक ही मिनट कम है बारह घंटे में, यानी कि दो बज के सोलह ए एम यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा या ऑप्शन फोर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, दो बज के सोलह मिनट ए एम। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन ट्वेंटी पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए क्या है, किसी आयताकार बक्से की आंतरिक लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः चार सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर और दो सेंटीमीटर है। Eight six six four centimetre घनों को पैक करने के लिए ऐसे कितने बॉक्सों की आवश्यकता है। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या दिया हुआ है हम लोगों को, एक आयताकार बॉक्स दिया हुआ है जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई दी गई है। तो लंबाई यहाँ पे दी है चार सेंटीमीटर, ऊंचाई यहाँ, चौड़ाई दी है यहाँ पे तीन सेंटीमीटर और ऊंचाई दी है यहाँ पे दो सेंटीमीटर। कह रहे हैं eight six six four centimetre घनों यानी कि क्यूब को पैक करने के लिए ऐसे कितने बॉक्सों की आवश्यकता पड़ेगी। तो इसको यानी कि सबसे पहले इसका आयत निकाल लीजिए, आयत यानी कि वॉल्यूम निकाल लीजिए, ठीक है। तो वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, length into breadth into height, यानी कि four into three into two. जब आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी फोर। बस इसको ट्वेंटी फोर से डिवाइड कर दीजिए, ट्वेंटी फोर से डिवाइड करेंगे तो आंसर आ जाएगा थ्री सिक्सटी वन, जो कि यहाँ पे ऑप्शन तीसरा दिया है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीसरा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखिए क्या है, एक बोतल में सात सौ पचास मिलीलीटर जूस भरा जाता है और ऐसी सिक्स बोतलों को एक कर्टन में पैक किया जाता है, यानी कि सात सौ पचास को छह से मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना आ जाएगा, जब आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा फोर फाइव जीरो जीरो। और क्या बोल रहे हैं कि चार सौ पचास, ठीक है, चार सौ पचास यहाँ पे कह रहे हैं लीटर, चार सौ पचास लीटर जूस के लिए आवश्यक कर्टनों की संख्या। तो सबसे पहले इसे कन्वर्ट कर दीजिए मिलीलीटर में, यानी कि इसे थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दीजिए। जब आप इसे थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा, four five zero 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 zero. अब क्या कह रहे हैं कि यहाँ पे पूछ क्या रहे थे कि चार सौ पचास लीटर जूस के लिए आवश्यक कर्टनों की संख्या। सिंपल सी बात है, इसे बस आप डिवाइड कर दीजिए इससे फोर फाइव जीरो जीरो से, तो यहाँ से जीरो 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 कटा, यहाँ पे जीरो जीरो कटा, कितना आंसर आ जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा सौ, यानी कि करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखिए क्या है, निम्न प्रतिरूप को देखिए, यानी कि इस पैटर्न को बस आपको देखना है, कोई भी यहाँ मैथ नहीं है, सिर्फ पैटर्न को देखिए और इसका आंसर दीजिए। यहाँ पे देखिए क्या है, nine minus one divided by एक divided by eight is equal to one. यहाँ पे वन से माइनस किया तो यहाँ पे एक लिख दिया, यहाँ पे दो से माइनस किया तो एक दो लिख दिया, यहाँ पे तीन से माइनस किया तो यहाँ पे एक दो तीन लिख दिया, यहाँ पे चार से माइनस किया तो यहाँ पे एक दो तीन चार लिख दिया, यहाँ पे छः से माइनस कर रहे हैं तो कितना लिख देंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन तीसरा हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच छः, क्योंकि यहाँ पे छः से माइनस कर रहे थे, तो बस सिंपल यहाँ पे ऑप्शन तीसरा हो जाएगा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखिए क्या है, एक ताज़ा मछली को सुखाने पर उसका भार वन अपॉन थ्री रह जाता है। सुनीता पंद्रह सौ किलो ताज़ा मछली रुपीस पच्चीस पच्चीस प्रति किलो के भाव से खरीद कर लाई, उनको सुखाकर रुपीस अस्सी प्रति किलो के भाव पर बेच देती है। इस प्रकार वो कमाती है। तो यहाँ पे सुनीता कितना लाई थी, सुनीता लाई थी पंद्रह सौ किलो मछली लाई थी और सूखने के बाद वो कितनी रह जाती है, वन अपॉन थ्री रह जाती है। जब आप इसे करेंगे यानी कि इसको डिवाइड इसको काटेंगे तो कितना आ जाएगा, फाइव जीरो जीरो, यानी कि पाँच सौ रह जाएगी सूखने के बाद। ठीक है, तो सबसे पहले सुनीता पंद्रह सौ मछली, पंद्रह सौ किलो मछली लाई थी पच्चीस रुपए प्रति किलो के भाव से। तो इसको जब आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा three seven five zero zero. फिर क्या कह रहे हैं कि उनको सूख कर, सुखाने के बाद कितना आ गया, सुखाने के बाद बची थी पाँच सौ। ठीक है, तो उसको उसने बेचा है अस्सी रुपये प्रति किलो के भाव पर, यानी कि एट्टी से इसे मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो जब आप इसे एट्टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा फोर्टी थाउजेंड। बस सिंपल अब इसे माइनस कर दीजिए, फोर्टी थाउजेंड में से माइनस कर दीजिए three seven five zero zero को, तो यहाँ पे आंसर मिल जाएगा, आंसर आ जाएगा पच्चीस सौ। जीरो में से जीरो गया, जीरो में से जीरो गया, एक कैरी लिया, यहाँ पे टेन में से फाइव गया, यहाँ पे नाइन में से सेवन गया, टू थ्री में से थ्री जीरो, यानी कि पच्चीस सौ आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन दूसरा करेक्ट हो जाएगा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है संख्या nine zero seven zero seven को नाइन से भाग देने पर शेषफल क्या आएगा। देखिए इसको तरीका क्या है, इसको यानी कि जो डिजिट है उसको ऐड कर लीजिए, nine plus seven plus seven कितना होता है, ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। ठीक है, तो इसको बस आप नाइन से डिवाइड कर दीजिए, यानी कि नाइन से जब आप ट्वेंटी थ्री डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, नाइन टू ज़ा कितना होता है, एटीन होता है, बचा कितना, पाँच बचा, यानी कि रिमाइंडर कितना बच गया, शेषफल बताना था तो शेषफल यहाँ पे बच गया पाँच, जो कि यहाँ पे ऑप्शन तीसरा दिया हुआ है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखिए क्या है, नदी में एक नाव की चाल ट्वेंटी किलोमीटर पर घंटा है, ठीक है, यानी कि हमें चाल दी है इस क्वेश्चन में, चाल कितनी दी है? ट्वेंटी किलोमीटर पर घंटा, और एक दूसरी नाव की चाल कितनी दी है, दूसरी ये पहली नाव की चाल है, दूसरी नाव की जो चाल है वो दी है ट्वेंटी थ्री किलोमीटर पर घंटा, ठीक है, किलोमीटर पर हावर दी है, यूनिट ज़रूर लिख लिया करें, ठीक है, किलोमीटर पर हावर। तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि ये दोनों नाव एक ही दिशा में, ध्यान रखिएगा क्या कह रहे हैं, एक ही दिशा में एक स्थान से एक समय पर चलती हैं, साढ़े तीन घंटे पश्चात उनके बीच की दूरी क्या होगी। तो सबसे पहले यहाँ पे फॉर्मूला लगाइए, डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, स्पीड इनटू टाइम, ठीक है, यानी कि चाल इनटू समय। तो चाल यहाँ पे देखिए क्या दी है, चाल यहाँ पे दो दी है और सेम डायरेक्शन है, यानी कि सब यहाँ पे सेम डायरेक्शन कह रहे हैं, और दो चालें यानी कि यहाँ पे 23 में से 20 माइनस कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पे क्या है, एक ही दिशा में एक स्थान से एक समय पर चलती हैं, तो यहाँ पे जो चाल होंगी वो माइनस हो जाएँगी। जब माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा, और समय कितना लगा है यहाँ पे, साढ़े तीन घंटा, यानी कि 3.5। इसको बस आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, आंसर मिल जाएगा। जब आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, 10.5 आ जाएगा, 10.5 किलोमीटर, जो कि यहाँ पे ऑप्शन तीसरा दिया है। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 पे। क्वेश्चन नंबर 26 देखिए क्या है, निम्न में से कौन सा सही नहीं है। पहला क्या कह रहा है कि 0.10 0.1 के समान है, तो ये बिल्कुल सही दिया है। दूसरा क्या है कि 56.7 किलोग्राम बराबर है 5670 ग्राम के। एक किलोग्राम में कितने एक किलोग्राम में 1000 ग्राम होते हैं, ठीक है, ये आपको पता होगा। तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं, 56.7 किलोग्राम 5670 ग्राम के बराबर है। तो देखिए इसको मल्टीप्लाई करिए ग्राम में बदलने के लिए 1000 से, तो जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा five six seven zero zero zero, ठीक है। और यहाँ पे एक के बाद पॉइंट लगा है, यानी कि यहाँ पे पॉइंट आएगा, तो निकल के क्या आया यहाँ पे five six seven zero zero gram निकल के आया। और दिया कितना है, five six seven zero gram दिया है, यानी कि यही इनकरेक्ट दिया है, इनकरेक्ट दिया है तो यही इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन टू हो जाएगा। ऑप्शन तीसरा क्या कह रहा था कि एक घन में, घन यानी कि क्यूब, क्यूब कैसा होता है, क्यूब इस तरह का होता है, ठीक है। एक घन में कह रहे हैं छह फलक होते हैं, तो बिल्कुल एक घन में छह फेसेस होते हैं, तो ये भी बिल्कुल करेक्ट दिया है। और चौथा क्या दिया है, एक मिलीमीटर में 0.1 सेंटीमीटर बराबर है, यानी कि एक मिलीमीटर 0.1 सेंटीमीटर के बराबर है, तो ये बिल्कुल बराबर है, यानी कि यहाँ पे इनकरेक्ट कौन सा है, ऑप्शन दूसरा है, और आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन दूसरा हो जाएगा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 27 पे।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखिए क्या है, संख्या one two three four five में तीन के स्थानीय मान तथा अंकित मान में अंतर क्या है, यानी कि तीन सौ में से स्थानीय मान दो डिजिट दो डिजिट आ गए तो दो जीरो लगा दीजिए, स्थानीय मान निकल के आ गया, अंकित मान वही रहता है तो थ्री का थ्री ही रहेगा। जब आप इसे माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, टू नाइन्टी सेवन आ जाएगा, यानी कि करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन फोर हो जाएगा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखिए क्या है, किसी वर्ग का परिमाप 24 सेंटीमीटर है और किसी आयत की लंबाई 8 सेंटीमीटर है। यदि वर्ग और आयत के परिमाप बराबर हो तो आयत का क्षेत्रफल वर्ग सेंटीमीटर में है। देखिए यहाँ पे क्या कह रहे हैं, किसी वर्ग का जो परिमाप है, यानी कि एक यहाँ पे स्क्वायर बनाइए, वर्ग बनाया जिसका परिमाप दे रहे हैं 24, यानी कि परिमाप क्या होता है, चारों भुजाओं का योग होता है, तो इसको जब आप चार से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, यानी कि साइडें में पता चल गई, साइडें क्या है, छः है, ठीक है। अब क्या कह रहे हैं, किसी आयत यानी कि एक रेक्टेंगल बनाइए, किसी आयत की लंबाई, ये लंबाई होती है एट सेंटीमीटर दी है, कह रहे हैं यदि वर्ग और आयत के परिमाप बराबर हो, यानी कि इसका भी जो परिमाप है वो ट्वेंटी फोर है, यानी कि एट ट्वेंटी फोर है, तो यहाँ पे एट सेंटीमीटर है, यहाँ पे भी एट सेंटीमीटर हो जाएगा, एट एट क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। जब सोलह ट्वेंटी फोर में से सोलह को माइनस करेंगे आ जाएगा एट, एट आ गया, यानी कि ये क्या हो गई फोर और ये क्या हो गई फोर, फोर फोर हो जाएगी। कह रहे हैं आयत का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ होता है, तो लेंथ इंटू ब्रेथ यानी कि एट इंटू फोर कर दीजिए, एट इंटू फोर करेंगे तो आ जाएगा थर्टी टू। यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन फोर हो जाएगा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखिए क्या है, फाइव टेन और थर्टी फाइव के सबसे छोटे सार्वगुणन यानी कि एलसीएम और सबसे बड़े सार्वगुणनखंड यानी कि एचसीएफ का अंतर। तो यहाँ पे सबसे पहले एलसीएम, एलसीएम निकाल लेते हैं फाइव टेन और थर्टी फाइव का, तो ये जाएगा टू से, ठीक है, टू फाइव से टेन, थर्टी फाइव का थर्टी फाइव ही लिखा रहने दीजिए, फिर जाएगा ये, ये आपका जाएगा फाइव से, ठीक है, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, अब जाएगा ये सेवन से, तो अब ये seven into five into two कर दीजिए, सेवन फाइव ज़ा कितना होता है thirty five, thirty five into two करेंगे तो कितना आ जाएगा सेवेंटी, यानी कि एलसीएम निकल के आ गया सेवेंटी। अब यहाँ पे निकाल लीजिए एचसीएफ इसी का फाइव टेन और थर्टी फाइव का, तो ये कित किससे जाएगा तीनों ही डिजिट, ये जाएगा पाँच से, ठीक है, केवल ये पाँच से जाएगा, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन और फाइव सेवन ज़ा। अब ये नाइन टू से जाएगा, नाइन थ्री से, नाइन सेवन से, यानी कि एचसीएफ निकल के आ गया फाइव। अब यहाँ पे कह रहे थे अंतर क्या है, यानी कि सेवेंटी में से फाइव माइनस कर दीजिए, आंसर आ जाएगा सिक्सटी फाइव, जो कि यहाँ पे ऑप्शन फोर है। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी पे। ओके, तो आज हम लोगों ने दो हज़ार तेरह जुलाई का पूरा पेपर सॉल्व कर लिया है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इससे पहले भी मेरे चैनल पे आपको कई ईयर के पेपर मिले होंगे, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है और आपको ज़रूरत है तो उसे ज़रूर देख लीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।